ओम स्रीगनेश आनमा दोस्तो आपका हारदिक स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में हम बात करने बाले हैं आज के धनूरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनका व्यपार वे केरिर कैसा रहेगा घर परिवार वे लब लाइफ कैसी रहेगी दोस्तो आज का दिन आपके लिए काफी अनुकूल रहेगा और आप अपनी पूरी मेहनत से आज के दिन को और भी बहुत अच्छा बना लेंगे साथी आपके कारियों में सफलता मिलने से आपका आत्मिस्वास और अधिक बढ़ जाएगा जियां दोस्तो धन के मामलों में भी आज आप भाग्य साली साबित होंगे और आमदनी में बढ़ोतरी का कोई ना कोई जरिया आपको आज मिल ही जाएगा पारिवारिक जीवन बहतर रहेगा घर परिवार के अन्य सदस्यों की जिम्मेदारी का पूरा ध्यान रखना भी आपके लिए बहुत ही जरूरी है हलाकि आज का दिन उत्तम रहेगा प्रन्टु किसी भी यात्रा पर जाने से पहले अपने स्वास्त का पूरा ख्याल रखें स्वास्त उत्तम हो तभी यात्रा करें आज खर्चों की अधिकता रहेगी लेकिन आपको घबरानी की अवशकता नहीं होगी क्योंकि आमदनी भी बहतर रहेगी प्रेम जीवन में आपको अच्छे फल मिलेंगे अपने जीवन साती के साथ वक्त बिताना आपको मानसिक रूप से फिट और तंदुरुष्ट रखेगा जो आपके लिए भविश्य के लिए उत्तम रहेगा साथ ही आज काफी वेस्तता के बावजूद परिवार के साथ वक्त बिताने का मोका आपको अवस्य मिलेगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है आज घर परिवार में किसी सदस्य से कहसुनी होने की संभावना बन रही है आप अपने गुस्से पर काबू रखें साथ ही साथ संतान की गत्विदियों पर भी कड़ी नजर रखने की अवश्यक्ता है अन्यता आपको इनकी तरफ से परेशानी उस्तर हो सकती है और साथ ही अपने सत्रों की गत्विदियों पर भी पूर नजर रखें और वहां चलाते समय साथानी बरते हैं और साथ ही फैसों के लिंदिन में भी जरूरी साथानी रखें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका व्योशाय कैसा रहने वाला है कारिये छेत्र और व्यापार में तरक्की मिल सकती है साथ ही व्यापार में थोड़ी बहागदोर करनी पड़ सकती है साथ ही नोकरी करने वाले लोगों को अंचाही आत्रा भी आज करनी पड़ सकती है अगर आप कोई नया व्यापार सुरू करना चाहते हैं तो यह समय अनुकूल नहीं होगा इसका आपको भविशे में नुकसान उठाना पड़ सकता है दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी पती पतनी के बीच किसी बात को लेकर चल रहा मतवे दूर हो सकता है आप मामले को सांती पूर सुल्जानी की कोशिस करें साथ ही दामपते जीवन में भी मदूरता और प्रेम का महुल बना रहेगा और साथ ही बड़े बुजूर्गों का आसिरवाद भी प्राप्त होगा प्रेम जीवन में समय बितारें लोगों को सफलता प्राप्त होगी किसी पुराने मित्र से मुलाकात लाबदायक होगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहेगा वहन और मसीनरी के प्रियोग से साथधानी रखें और साथ यदिक दूरी की यात्राओं से सारी ठकान और मानसिक परेसानी उत्पन हो सकती है सिर्दर्द और बदंदर जैसी समस्चाओं से बचने के लिए नियमित योग करें व्यायाम करें प्राणायम करें और सुष्त रहें दोस्तों आज आप ये उपाय वश्य करें हनुमान चालीसा का पाट करें और गुड और चने का प्रसाद बाटें इसके साथ ही केसर या सिंदूर अर्पित करें भगवान हनुमान को इससे आपके जीवन में सुख समरीदी आएगी